Drawing education channel में आपका स्वागत है। आज हम 6th class के कोण नंबर 26 और 27 बनाएंगे। तो कोण नंबर छब्बीसवां है, ए बी रेखा पर बिंदु ए पर 120 डिग्री का कोण प्रकार द्वारा बनाओ। बहुत इजी कोण है। पहले हम एक रेखा ए बी लेंगे। रेखा ए बी ली, इसे नाम दिया। अब हमें 60 डिग्री का कोण बनाना तो आता है, अब 120 डिग्री का कोण कैसे बनेगा? ये हमने चाप ली, इसे नाम दिया पी। प्रकार को हिलाना नहीं है, इतना ही रखेंगे। तो ये हमारी पहली जो चाप होती है ये 60 डिग्री की होती है, इसे नाम दिया डी। और जो इसके बाद हम दूसरी चाप लगाते हैं ये 120 डिग्री की होती है। ये बन गया 120 डिग्री का कोण, इसे नाम दिया ई। ए से ई को मिलाते हुए डार्क लाइन लेनी है और ये हमारी आंसर लाइन है। ये बन गया 120 डिग्री का कोण। नेक्स्ट कोण है ए बी रेखा पर बिंदु ए पर प्रकार द्वारा 105 डिग्री का कोण बनाओ। अब जिस तरह से हमने 75 डिग्री का कोण राइट साइड को बनाया था, तो लेफ्ट साइड को प्लस 15 करके 105 डिग्री का कोण बनेगा। वैसे ही है, बस ये लेफ्ट तरफ को बनेगा राइट angle के। तो इसके लिए कौन-कौन से कोण बनेंगे? 90 प्लस 15 हो गया 105, 120 माइनस 15 ये हो गया 105। दोनों जो हम प्लस और माइनस करते हैं वो सेम होना चाहिए, तो इसके लिए हमारे पास जो एक्स्ट्रा है वो है 90 डिग्री का कोण और 120 डिग्री का कोण। तो पहले हम 90 डिग्री का कोण बनाएंगे, चाप लेंगे ए से, ये 90 डिग्री का कोण है। जहाँ पर दोनों चापें आपस में कट रही हैं उस बिंदु को मिलाना है ए से डॉटेड लाइन में।
120 डिग्री का कोण बनाने की ज़रूरत नहीं होती क्योंकि ये चाप हमारे पास पहले से होती है। तो जहाँ पर 90 डिग्री का कोण चाप को काट रहा है, ये है एन। एन से हम एच से चाप लेंगे और एन पर रखेंगे और चाप को काटेंगे। जहाँ पर ये दोनों चापें आपस में कट रही हैं, इसे डार्क लाइन में मिलाना है और ये हमारी आंसर लाइन है। ये हमारा 105 डिग्री का कोण बनकर तैयार है। कोण सी ए बी 105 डिग्री का कोण है। अगर आपको किसी तरह का कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में लिखें। वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.